नमस्कार दोस्तों ट्लास सेवन्त मारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्टा नुम्बर एट अलजेब्रिक एक्स्प्रेशन्स एंड ऑपरेशन्स ओन देम नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है एडिशन आफ अलजेब्रिक एक्स्प्रेशन्स तो algebraic expressions की addition यह point शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरुद है कि channel को subscribe करें like और share करें और bell icon प्रेस करें जिससे की आपको आने वाले videos के notifications मिल जाएं तो next जो point है इसमें भी addition of monomials तो monomials के addition से ही addition of algebraic expression हम जो point है या फिर addition of algebraic expressions है वो solve करते हैं कि देखिए suppose यहां पे 3x है और यहां पे 4y है अब हमें इन दोनों के addition करनी है तो इन दोनों के addition होगी 3x plus 4y simply तो 3x और 4y यह जो दो terms है एक अब algebraic expression एक ही term से हैं तो यह term ही हो गए single term है तो दोनों जो terms है वो like है या unlike है unlike terms है क्योंकि variable part अलग-अलग है तो जब भी variable part अलग-अलग होगा उनके addition करने हैं तो उनके बीच में sign plus रख दो और दोनों का addition प्लस के वाज़ो में रख दो उनके addition हो गई अब suppose 3x और 4x इनके addition करने हैं तो हमें 3x plus 4y is equal to अब 3x plus 4y इनके addition sorry 4x अब इनके addition कैसे करने हैं देखे कि 3x और 4x यह हो जाएंगे 7x कैसे होगे देखे एक्स एक्स कॉमन यहां पर रखे और जो नमबर्स हैं कोई पीशन्ट है उनके साथ उनकी addition करना है अब 3 का sign plus 4 का भी sign plus same sign है तो addition करें 4 plus 3 7 greater number का sign लिखे प्लस प्लस 7x अब next point है वो है addition of binomials यहां पर एक binomials है 3a plus 4b और दूसरा binomials है 7a minus 5b इन दो binomials की अगर हमें addition करनी है तो हम दो टाइप से addition कर सकते हैं एक है horizontal arrangement और दूसरी है vertical arrangement अब horizontal arrangement में हमें दोनों को दोनों terms को एक के बाद एक लिखना है तो first algebraic expression लिखेंगे plus second तो first algebraic expression के बाहर यहां पर sign plus है तो plus से अगर हम bracket को multiply करता है तो sign किसी का भी change नहीं होता है और यह bracket remove हो जाता है तो 3a plus 4b as it is रह जाता है यहां पर अब फिर plus से multiply करना है bracket को तो plus into plus plus 7a plus into minus minus 5b plus से multiply करेंगे तो sign किसी का भी change नहीं होगा फिर उसके बाद हमें क्या करना है जो भी like term है उनको उनके sign के साथ हमें एक साथ रखना है देखेंगे यहां पर 3a और यहां पर 7a 7a का sign plus है तो 7a को यहां पर और 4b को यहां पर shift करना है तो plus 7a हम यहां पर लिखेंगे plus 7a plus 4b अब plus 4b और जो रह गया है minus 5b अब जो भी like terms हैं उनके हमें addition या subtraction sign के अनुसार करना है देखें 3 का sign plus 7 का sign plus तो plus plus addition होगी a a like term में जो variable है वो as it is लिखना है a और इन दो numbers की addition या subtraction sign के अनुसार 7 plus 3 10 10a greater number का sign plus plus 10a अब आता है 4b minus 5b की तरब plus 4b minus 5b तो b variable है तो यहां पर b आ जाएगा अब 4 का sign plus 5 का sign minus दोनों का sign अलग-अलग तो addition subtraction के rule के हिसाब से इनके subtraction होगी 5 greater number से smaller sum number subtract करो 5 minus 4 1 और greater number का sign minus तो minus 1b minus 1b मतलब minus b यह होता है देखें प्लस a लिखेंगे तो यह 1a होगा प्लस 1a माइनस a लिखेंगे तो minus 1a होगा तो minus 1b लिखना है तो हमें सिर्फ minus b ही लिखना होगा तो 10a minus b यह जो है इन दोनों के addition होगी यह तो ही horizontal arrangement अब आते है vertical arrangement 3a plus 4b plus 7a minus 5b तो जो first algebraic expression है 3a plus 4b as it is पहले लिखेंगे फिर जो दूसरा algebraic expression है उसमें से एक एक term इसके नीचे लिखना है तो कैसे लिखना है like term के नीचे like term लिखना है तो 7a जो है वो 3a के नीचे होगा तो यहाँ पर होगा 7a minus 5b b के नीचे होगा minus 5b अब इनके हमें addition करने है तो sign हमें यहाँ पर plus रखना है तो plus sign करेंगे मतलब इनके addition होगी तो अगर addition करना है तो किसी का भी sign change यहाँ पर नहीं होगा अब like term के addition या subtraction उनके sign के अनुसर करना है देखें यहाँ पर 3a है और 7a है तो 3 का sign plus होता है 7 का भी नहीं है कुछ तो sign plus होगा plus plus तो इन दोनों के addition होगी 3 plus 7 10 और variable as it is रखना है variable में कुछ भी नहीं करना है change फिर 5 और 4 दोनों का sign अलग-अलग 5 से 4 subtract करो 1 आ जाएगा greater number का sign minus तो minus 1B 1 लिखने की जुरूत नहीं है minus B 10A minus B और पहले जो answer था 10A minus B सेम answer आ गया है vertical arrangement करो या horizontal answer है हमें सेम आना चाहिए practice at 33 question है add 9P plus 16Q और 13P plus 2Q तो 9P plus 16Q 9P plus 16Q plus अब दोनों algebra के expressions को हम bracket में लिखेंगे 13P plus 2Q तो first जो है arrangement वो हम horizontal arrangement से addition करेंगे अब bracket के बाहर sign plus है तो plus से bracket को multiply करेंगे तो sign change नहीं होगा 9P 9P as it is होगा plus 16Q as it is होगा अब plus से bracket को multiply करेंगे तो plus into plus plus 13P plus into plus plus तो Q अब इसके बाद हमें like term एक साथ लिखने है 9P plus 13P प्लस 16Q अब जिस भी term को हम लिख रहे हैं उसको underline करेंगे इसका मतलब कि इतने terms हमने यहाँ पे लिखें है plus 2Q plus 2Q अब जो भी like term है उनकी addition 9P plus 13P तो जब भी addition करेंगे तो variable part as it is रखना है P plus 13 plus 9 same sign addition 13 plus 9 22 greater number का sign plus शुरू में plus लिखने की जरुरत नहीं होती plus 16Q plus 2Q तो 16 plus 2 plus 18 साथ में लिखना है Q 22P plus 18 Q अब यह तो हो गई horizontal arrangement अब हमें vertical arrangement से solve करना है तो first algebraic expression हम यहाँ पे लिखेंगे 9P plus 16Q plus 13P 9P के नीचे लिखना है like term के नीचे like terms लिखना है plus 2Q plus 16Q के नीचे plus 2Q अब addition करना है तो like term के addition like term के नीचे लिखना है 9P plus 13Q sorry 13P plus 9 plus 13 13 plus 9 22 plus plus sign है तो plus ही आएगा और P साथ में variable as it is plus plus sign है तो दोनों के addition करने होगी और addition को भी sign plus ही आएगा तो 16 plus 2 18 और यह यहाँ पे होगा Q 22P plus 18 Q next जो question है वो देखे 2A plus 6B plus 8C एक algebraic expression second algebraic expression 16A plus 13C plus 18B तो दोनों टाइप से हम इनके addition कर सकते हैं तो हम अभी vertical arrangement से इनके addition करेंगे तो first algebraic expression as it is लिखे 2A plus 6B plus 8C plus 16A 2A के निचे होगा 16A plus 13C plus 13C C के निचे C होगा C का sign 13C का sign प्लस है तो प्लस प्लस 18B प्लस 18B B के निचे B होगा अब हमें इनके addition करने हैं addition करने हैं तो sign किसी का भी यहाँ पे change नहीं होगा अब same sign addition different sign subtraction अब इस सभी का sign प्लस है तो same sign है तो addition करने हैं simply हमें और 16 प्लस 2 यहाँ पे 18A variable as it is रखना है साथ में प्लस 18 प्लस 6 24B variable as it is प्लस 13 प्लस 8 21C तो 18A प्लस 24B प्लस 21C अब वही question जो है वो हम horizontal arrangement से solve करेंगे first algebraic expression हमने यहाँ लिखा है 2A प्लस 6B प्लस 8C प्लस second algebraic expression 16A प्लस 18B प्लस 13C अब bracket के बाहर sign प्लस है तो plus से multiply करेंगे तो sign किसी का भी change नहीं होगा 2A प्लस 6B प्लस 8C as it is आएगा फिर प्लस से bracket को multiply sign किसी का भी change नहीं होगा 16A का sign positive है प्लस ही रहेगा 16A प्लस इंटू प्लस प्लस 18B प्लस इंटू प्लस प्लस 13C अब जो like term है उन्हें हमें एक साथ लिखना है 2A का sign प्लस है प्लस 16A प्लस 6B प्लस 6B प्लस 18B प्लस 8C प्लस 13C अब like terms के addition इन दोनों के इन दोनों के BB, CC जहांपे variable part same है वो like term और उनकी हमें addition और subtraction कर सकते हैं तो 2A प्लस 16A तो इसे हम और एक आसान भाषा में समझेंगे यह मतलब सबोच चेर्स हैं तो 2 चेर्स प्लस 16 चेर्स तो 2 प्लस 16 यहां पर हो जाएंगे 18 चेर्स 18A प्लस 6B प्लस 18B 18 प्लस 6 24 24B प्लस 8C प्लस 13C 13 प्लस 8 21 21C 13X स्कार माइनस 12Y स्कार और 2 अलजेब्रिक एक्स्प्रेशन है 6X स्कार माइनस 8Y स्कार तो 1 अलजेब्रिक एक्स्प्रेशन ब्रेकेट में लिके 13X स्कार माइनस 12Y स्कार प्लस 2 अलजेब्रिक एक्स्रेशन 6X स्कार माइनस 8Y स्कार अब 13 x square minus 12 y square as it is प्लस से bracket को multiply करेंगे तो यहाँ पे sign change नहीं होगा plus 6 x square plus into minus minus 8 y square अब like term को हमें एक साथ लिखना है 13 x square plus 6 x square minus 12 y square minus 8 y square अब इन दोनों का इन दोनों का addition है subtraction अब 13 का sign plus plus same sign है तो addition 13 plus 6 19 x square minus 12 y square minus 8 y square y square y square as it is variable part minus 12 minus 8 minus 12 minus 8 same sign तो addition 12 plus 8 20 greater number 12 का sign minus minus 20 y square एतो होगे horizontal argument अब vertical argument में कैसे solve करना है देखी 13 x square minus 12 y square plus 6 x square x square के निचे x square 6 x square minus 8 y square y square के निचे y square अब addition करना है तो sign किसी का भी change नहीं होगा अगर हम subtraction करते हैं तो इन दोनों का sign change होता है हो अभी हम बाद में पाइंड लेंगे तो addition में sign change नहीं होगा 13 का plus 6 का भी plus 13 plus 6 19 x square minus minus same sign addition 12 plus 8 20 greater number का sign minus minus 20 y square तो answer होगा 19 x square minus 20 y square next is 17 a square b square plus 16 c और दूसरा algebra का expression 28 c minus 28 a square b square तो हम इसे vertical arrangement से solve करेंगे 17 a square b square plus 16 c अब 28 c का sign कुछ भी नहीं है मतलब प्लस होता है तो plus 28 c c के निचे c होगा minus 28 a square b square minus 28 a square b square a square b square के निचे a square b square अब यहाँ पर a square b square a square b square variable part a square b square वही as it is रहेगा addition या subtraction कोई भी change में होगी अब इनके addition करना है तो sign किसी का भी change नहीं होगा 17 का sign plus 28 का minus different sign तो subtraction 28 c 17 को subtract करे 8 minus 7 1 2 minus 1 1 तो 11 28 c 17 से greater है तो 28 का sign minus minus 11 a square b square plus plus same sign addition 8 plus 6 14 borrow 1 2 plus 2 greater number का sign plus 7 में variable c 3y square minus 10y plus 16 एक algebraic expression 2y minus 7 दूसरा algebraic expression तो first algebraic expression 3y square minus 10y plus 16 as it is रिखेंगे plus 2y y के निचे यहाँ पर 2y minus 7 constant के निचे constant minus 7 हमें यहाँ पर minus 7 लिखना होगा अब प्लस है तो इन दोनों का sign change नहीं होगा तो 3y square के addition के लिए यहाँ पर कोई y square नहीं है तो 3y square as it is हमें 3y square लिखना है क्योंकि यहाँ पर 3y square plus 0y square होगा 3 plus 0 3y square minus 10y plus 2y 10 minus 2 8 y साथ में greater number का sign minus minus plus different sign तो subtraction plus 17 minus 7 तो यहाँ पर भी 17 से 7 subtract करें तो 9 greater number का sign plus अब जब हमें horizontal arrangement से इससे solve करना हो तो कैसे करना है थी कि 3y square minus 10y plus 16 plus 2y minus 7 अब variable part 3y square यहाँ पर कोई 3y square नहीं है तो 3y square नहीं लिखना है minus 10y plus 2y plus 16 minus 7 तो 3y square as it is रखिए minus 10y plus 2y minus 10 plus 2 minus 8y अलगलग sign subtraction greater number का sign 17 minus 7 अलगलग sign plus minus different sign 16 minus 7 9 greater number का sign plus plus 9 next algebraic expression है minus 3y square plus 10y minus 16 और 7y square plus 8 इन दोनों के addition तो अब minus 3y square plus 10y minus 16 as it is first algebraic expression हमने लिखा है plus 7y square y square के नेचे plus 7y square अब plus sign लिखने के जरुरत नहीं है plus 8 constant के नेचे constant लिखना है अब इनके addition करने है तो sign दोनों का भी change नहीं होगा minus 3 plus 7 different sign subtraction 7 minus 3 4 greater number का sign plus लिखने की जरुरत नहीं है y square variable साथ में लिखना है अब plus 10y यहाँ पर y की कोई भी term नहीं है तो 10y को हमें 10y as it is रखना है minus 16 plus 8 different sign subtraction 16 minus 8 8 greater number का sign minus तो यह होगा answer तो practice at 33 अभी समाप्त हो चुका है तो आगे जो वीडियो होगा उसमें हम subtraction of algebraic expression यह point कवर करेंगे तो आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद